हर कुत्ते का दिन आता है, आज तेरा है।
तेरा कभी नहीं आएगा, क्योंकि कुत्ता बनने के लिए भी वफादार होना पड़ता है।
हेलो फ्रेंड्स, I hope आप सभी बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो में कुछ इस टाइप की एडिटिंग सिखाने वाला हूं। इस टॉपिक पे बहुत से कमेंट आए थे तो फाइनली वीडियो लेकर आ गया हूं। बेसिकली ये एडिटिंग पीसी में ए ई ऐप पर होती है, लेकिन मैं आपको एंड्रॉयड में सिखाने वाला हूं। और हाँ, सभी मटेरियल की डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो इस वीडियो को स्किप मत करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले alightmotion ऐप को ओपन कर लेना, फिर प्रोजेक्ट्स पर क्लिक करना। जो मटेरियल मैंने आपको दिया है उसे alightmotion ऐप में इंपोर्ट कर लेना। फिर बीटमार्क प्रोजेक्ट को ओपन करना। यहाँ पर फर्स्ट बीटमार्क आठ उन्नीस पर लगा होगा। इससे पहले आपको डायलॉग की क्लिप ऐड करनी है, तो प्लस आइकन पर क्लिक करके मीडिया पर क्लिक करना। फिर उस फोल्डर को सिलेक्ट करना जिसमें आपने डायलॉग क्लिप को डाउनलोड किया है। फिर सिलेक्ट करके क्लिप को ऐड कर लेना। अब आपको इसे लॉन्ग प्रेस करके सबसे नीचे ले आना है। अब डायलॉग क्लिप ऐड हो गई है। अब आपको क्लिप वन को ऐड करना है, तो क्लिप वन पर क्लिक करना है। फिर कलर एंड फिल पर जाके फिर इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको अपनी क्लिप वन को सिलेक्ट करके ऐड कर लेना है। आपको मेरे बीटमार्क प्रोजेक्ट में क्लिप शो हो रही होंगी, पर आपको अपने बीटमार्क प्रोजेक्ट में क्लिप शो नहीं होंगी, इसलिए आपको इसी तरह से सभी क्लिप को ऐड करना है। अब आपको क्लिप टू को ऐड करना है, तो क्लिप टू को सिलेक्ट करके कलर एंड फील्ड में जाके इस ऑप्शन पर क्लिक करके आपको क्लिप टू को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको इसे ऐड कर लेना है। क्लिप टू ऐड हो जाने के बाद इसी तरह आपको क्लिप थ्री को ऐड करना है एंड इसी तरह आपको सभी क्लिप को ऐड कर लेना है। सभी क्लिप ऐड हो जाने के बाद अब आपको इसमें सॉन्ग को ऐड करना है, तो सिंपली प्लस आइकन पर क्लिक करना है एंड ऑडियो पे क्लिक करके आपको अपना सॉन्ग सिलेक्ट करके ऐड कर लेना है। तो सॉन्ग ऐड हो जाने के बाद आपको इस प्रोजेक्ट से बैक कर देना है। अब आपको डायलॉग टेक्स्ट एनिमेशन प्रोजेक्ट को ओपन करना है। प्रोजेक्ट ओपन करने के बाद अब आपको इसमें फॉन्ट ऐड करने हैं, तो सभी फॉन्ट की लिंक आपको ऑल मटेरियल लिंक पर मिल जाएगी। तो ग्रुप वन में मैंने विवास फॉन्ट को ऐड किया है। जब आप लेयर पर क्लिक करेंगे तो आपको फॉन्ट का नेम दिख जाएगा, उसी हिसाब से आप ऐड कर लीजिएगा। जब आप ग्रुप फोर पर क्लिक करेंगे, एडिट ग्रुप पर जाएंगे, तो यहाँ पर आप सिक्स लेयर में जो फॉन्ट ऐड है वो alightmotion का है, तो वो ऑटोमेटिक ऐड हो जाएगा। एंड ऊपर की तीन एंड ऊपर की तीन टेक्स्ट लेयर में जो फॉन्ट है उसका लिंक मैंने आपको दिया है, तो उसे आप डाउनलोड करके ऐड कर लीजिएगा। यहाँ पर सभी फॉन्ट ऐड हो जाने के बाद आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड सिलेक्ट ऑल लेयर कर लेना है। फिर इस ऑप्शन पर क्लिक करके कॉपी फॉर लेयर कर लेना है। फिर इस प्रोजेक्ट से बैक चले जाना है। अब आपको बीटमार्क प्रोजेक्ट को फिर से ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इस इस पर क्लिक करके पेस्ट फॉर लेयर कर देना है।
तो आपका टेक्स्ट एनिमेशन ऐड हो गया है। अब आपको सीसी इफेक्ट ऐड करना है, तो आपको इस प्रोजेक्ट से बैक कर देना है and H D R C C project file को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करके सिलेक्ट ऑल लेयर पर क्लिक करना है। फिर आपको कॉपी फॉर लेयर कर लेनी है एंड आपको फिर से बिटमार्क प्रोजेक्ट में आके आपको उसी ऑप्शन पर क्लिक करके पेस्ट फॉर लेयर कर लेनी है। पेस्ट हो जाने के बाद अब आपकी एडिटिंग कंप्लीट है। अब आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करके इसको एक्सपोर्ट कर लेना है।